नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Investment Fundaz में। दोस्तों सोना मशीनरी का आईपीओ आने वाला है, तो आज हम इस आईपीओ का फुल रिव्यू करने वाले हैं और लास्ट में ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए। तो आप शुरुआत से लेकर अंत तक इस वीडियो पर बने रहना। तो दोस्तों कंपनी की बात करें, कंपनी एग्री रिलेटेड इक्विपमेंट्स और मशीनरी का जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है और कंपनी बेसिकली जो at the time of agriculture जब गेहूं हुआ या फिर चावल हुआ या फिर दालें हुई या फिर बाजरा वगैरह हुआ, इनका जब प्रोसेसिंग किया जाता है तो उस प्रोसेसिंग में जो मशीन्स का जो इक्विपमेंट का जो यूज किया जाता है उसका ही जो है ये कंपनी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करती है। और अगर हम दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें तो कंपनी का जो मार्च 2021 में रेवेन्यू था वो सिर्फ 6 करोड़ था, वो बढ़ते बढ़ते 2023 के अंदर अराउंड 81 करोड़ हो गया। तो यहाँ पे शानदार हमें एक जंप देखने को मिल रहा है रेवेन्यू के अंदर। वहीं इनका प्रॉफिट भी जो है सिर्फ 27 लाख का प्रॉफिट था, वो बढ़ते बढ़ते जो है 7 करोड़ 68 लाख का प्रॉफिट हो गया मार्च 2023 के अंदर। और इनका जो प्रॉफिट मार्जिन अगर हम बात करें दोस्तों 9 से 10% के आसपास का इनका प्रॉफिट मार्जिन है, जो कि एक ओके ओके हम प्रॉफिट मार्जिन बोल सकते हैं। और नेटवर्थ की बात करेंगे तो नेटवर्थ भी जो है यहाँ पे लगातार इंक्रीज हो रहा है, 37 करोड़ से ये इंक्रीज होते होते जो है नेटवर्थ इनका सत्रह करोड़ हो गया, सत्रह पॉइंट अस्सी करोड़। और यहाँ पे बोरोइंग्स जो है ना के बराबर है नेटवर्थ के कंपैरिजन में, तो सिर्फ 1 करोड़ की बोरोइंग्स है। तो ओवरऑल फाइनेंशियल्स जो हमें देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स जो है देखने को मिल रहे हैं। लगातार इनका रेवेन्यू, प्रॉफिट, नेटवर्थ वो लगातार इंक्रीज हो रहा है और बोरोइंग्स जो है, बोरोइंग्स काफी जो है कम है इनकी। और अगर दोस्तों हम इनके यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे तो इनका पहला जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा funding the capital expenditure requirement of our company. तो कैपिटल एक्सपेंडिचर करने का है उनके, उसके लिए जो है इनको 29 करोड़ रुपीस चाहिए। और दूसरा जो है repayment of outstanding amount of letter of credit, तो कुछ बोरिंग्स वगैरह है उसका जो है रिपेमेंट वगैरह इनको करना है। और बाकी जो है जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। और दोस्तों अगर उनके वैल्यूएशन की बात करेंगे तो ये फाइनेंशियल ईयर 2023 में जो ईपीएस निकल के आ रहा है वो 7.61 का निकल के आ रहा है। और जिस प्राइस पे कंपनी आईपीओ लाना चाहती है वो है 143 रुपीस का प्राइस। तो दोस्तों 143 डिवाइड बाय 7.61 करोगे तो यहाँ पे जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आएगा वो 18.79 का निकल के आएगा। और अगर हम इसके बुक वैल्यू की बात करेंगे दोस्तों तो इसका बुक वैल्यू भी बेसिकली अगर हम देखेंगे तो 17.63 का है नवंबर में, और 143 डिवाइड बाय 17.63 करोगे तो 8.11 का जो है बुक वैल्यू यहाँ पे निकल के आ रहा है, जो कि मुझे लग रहा है दोस्तों यहाँ पे थोड़ा ये एक्सपेंसिव है प्राइस टू बुक वैल्यू। इनका बुक वैल्यू के कंपेयर में जो प्राइस है वो काफी मुझे लग रहा है यहाँ पे थोड़ा एक्सपेंसिव रखा गया है। और यहाँ पे रिटर्न ऑन नेटवर्थ इनका शानदार है, मार्च 2023 के अंदर इनका रिटर्न ऑन नेटवर्थ 67.86% का है, काफी शानदार रिटर्न ऑन नेटवर्थ है कंपनी का। और वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें, थोड़ा मुझे, मैंने आपको ऑलरेडी कहा कि थोड़ा मुझे यहाँ पे महंगा लग रहा है और हम पीयर कंपैरिजन भी नहीं कर पाएंगे इस कंपनी का दूसरी कोई कंपनी के साथ, because यहाँ पे कोई भी लिस्टेड कंपनी नहीं है जो कि सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में हो, तो पीयर कंपैरिजन भी नहीं हो पाएगा। अभी बात करते हैं दोस्तों IPO Details की, तो ये आईपीओ बेसिकली दोस्तों 5 मार्च को आने वाला और 7 मार्च को क्लोज हो जाएगा। फेस वैल्यू दस रुपए प्रति शेयर, प्राइस 143 मैंने आपको ऑलरेडी बताया। और इश्यू साइज जो है 52 करोड़ के आसपास का रहेगा, पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू रहने वाला है। इश्यूड एक बुक बिल्डिंग इश्यू, इसका लिस्टिंग जो है एनएसई SME पे रहने वाला है। अलॉटमेंट जो है 11 मार्च तक हो जाएगा, रिफंड 12 मार्च तक आ जाएगा। सेम डे पे जो है 12 मार्च को ही डीमैट अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे। और लिस्टिंग डेट जो रहने वाला है वो 13 मार्च का रहने वाला है। क्यूआईबी कैटेगरी में 50% of the shares, retail category में 35% ऑफ द शेयर्स और एचएनआई कैटेगरी में 15% ऑफ द शेयर्स अलोकेट किए जाएंगे। रिटेल कैटेगरी में मिनिमम जो एक लॉट रहेगा वो 1000 शेयर्स का रहेगा और मिनिमम जो प्राइस रहेगा वो one lakh forty three thousand rupees से रहेगा। एचएनआई कैटेगरी में जो है ये डबल हो जाएगा, दो लॉट के लिए दो लाख छियासी हजार रुपए रहने वाले हैं। और यहाँ पे प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें दोस्तों तो प्रमोटर्स है mister Vasu Narayan and miss Shweta Baisal, ये दो प्रमोटर्स है। और प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो ये 100% की होल्डिंग थी आईपीओ आने से पहले प्रमोटर्स के बाद, और आईपीओ आने के बाद जो है 73.59% की हो जाएगी। इसका मतलब ये दोस्तों मेजोरिटी ऑफ द होल्डिंग जो है वो अभी भी जो है प्रमोटर्स के पास रहने वाली है। तो हमें यहाँ पे कोई भी ज्यादा जो है मेजर कंसर्न वाला फैक्टर देखने को नहीं मिल रहा है। जितना ज्यादा होल्डिंग प्रमोटर्स के पास रहेगा वो उतना ही जो है अच्छे तरीके से जो है कंपनी को ग्रो कर सकते हैं। और अभी बात करते हैं दोस्तों कि क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए, तो मैं आपको इसके पॉजिटिव्स बता देता हूँ कि इसके पॉजिटिव्स क्या क्या है। तो बेसिकली दोस्तों कंपनी जो है यहाँ पे अलग अलग इक्विपमेंट्स का मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और काफी सालों का अनुभव है कंपनी को ये सेक्टर के अंदर। कंपनी का क्लाइंट बेस भी एक अच्छा खासा क्लाइंट बेस है। प्लस हमने देखा कि कंपनी के फाइनेंशियल्स जो है वो भी स्ट्रॉन्ग है, काफी रेवेन्यू लगातार इंक्रीज हो रहा है इनका, प्रॉफिटेबिलिटी जो है कंपनी की यहाँ पे इंक्रीज हो रही है, तो वो भी एक अच्छी चीज है कंपनी के लिए दोस्तों। और दूसरा ये कि दोस्तों यहाँ पे वैल्यूएशन मुझे लगा कि थोड़ा यहाँ पे महंगा रखा हुआ है इन्होंने। वैल्यूएशन अगर ये कम रखते तो ये आईपीओ जो है अट्रैक्टिव बन सकता था, because इसके काफी सारे फैक्टर्स जो है वो पॉजिटिव है, रिटर्न ऑन नेटवर्थ पॉजिटिव है, प्लस अच्छा खासा एक इन्होंने रिटर्न ऑन नेटवर्थ दिखाया हुआ है लास्ट काफी सालों के अंदर।
और काफ़ी सालों से ये जो है कंपनी इस बिजनेस के अंदर ऑपरेट कर रही है। तो और बोरिंग्स भी जो है कंपनी की काफ़ी कम है, ना के बराबर है बोरिंग्स, तो वो भी एक पॉजिटिव फैक्टर है। तो दोस्तों मुझे लग रहा है इसके अंदर जो है वेट एंड वॉच करना चाहिए, because valuation यहाँ पे महंगा रखा हुआ है। वैल्यूएशन को अभी देखना पड़ेगा कि बाकी के जो इन्वेस्टर्स है वो इस आईपीओ को कैसा ले रहे हैं, तो वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। अगर ये आईपीओ 100 टाइम्स के ऊपर सब्सक्राइब हो जाता है रिटेल कैटेगरी में या फिर दूसरी एक दो कैटेगरी में ये 100 टाइम्स के ऊपर सब्सक्राइब हो जाता है, तो फिर इसमें जो है अप्लाई करने का हम लोग एक नजरिया बना सकते हैं। बाकी अगर इसको सब रेस्पॉन्स अच्छा नहीं मिल रहा है तो फिर इसमें जो है फिर इसमें आप अवॉइड भी इसको कर सकते हो। और दोस्तों ये जो है मेरा एनालिसिस था, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप अपना एनालिसिस जरूर कर लेना और उसके बाद ही डिसाइड करना कि इसमें आपको अप्लाई करना है या फिर अवॉइड करना है। तो आशा करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।